तो गाइज, अगर आप एक लाइव स्ट्रीमर हैं या गेमर हैं तो इस वीडियो को एंड तक आपको देखना ही है, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं एक गुरु मंत्र ट्वेंटी ट्वेंटी वन का live streaming के लिए। और वो गुरु मंत्र है multiple streaming या साइमलकास्ट। इसका मतलब ये है कि आप एक टाइम पे मल्टीपल प्लेटफॉर्म से live streaming कर सकते हैं अपने कंप्यूटर से बिना किसी प्रॉब्लम के। कैसे पूछ रहे हैं, देखिए इस वीडियो को एंड तक। यहाँ पे अगर आप नए हो तो जल्दी से करो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करना भूलना मत। स्वागत है आप सबका I M D Y pro YouTube channel पे। तो गाइज, अगर आप अटेंड करते हैं मेरा live stream जो कि मैं करता हूं हर सैटरडे को नौ बजे अपने youtube चैनल पे, तो आपने देखा होगा कि मैं काफ़ी टाइम से मल्टी streaming कर रहा हूं या साइमलकास्ट कर रहा हूं, यानी कि एक टाइम पे मैं live जा रहा हूं youtube पे और facebook पे। और ये पॉसिबल है एक प्लेटफॉर्म की मदद से जिसका नाम है restream, जो कि एक फ्री प्लेटफॉर्म है जिसकी मदद से आप multiple streaming कर सकते हैं या साइमलकास्ट कर सकते हैं। तो गाइज, ये है restream का वेबसाइट। यहाँ पे जाके आप क्रिएट कर सकते हैं एक अकाउंट अपने लिए, या अगर आपके पास ऑलरेडी एक अकाउंट है तो यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। तो मेरा अकाउंट ऑलरेडी है, मैं जा रहा हूँ यहाँ पे और लॉगिन कर रहा हूँ अपने अकाउंट में। लॉगिन करने के बाद आप आ जाएंगे इस वाले पेज पे। ये है आपका डैशबोर्ड और यहाँ पे एक बटन है जिसका नाम है ऐड चैनल का। यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं अपने अलग अलग चैनल्स को, जैसे कि Facebook, Twitch, youtube और लिंक्डइन। तो फिलहाल मैं प्रेस कर रहा हूँ ऐड चैनल पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं जहाँ पे आप साइमल्टेनियसली stream कर सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल है, जैसे कि Facebook live, Twitch, YouTube, Periscope, LinkedIn, D live, Dailymotion, बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। यहाँ पे आप मल्टीपल चैनल्स को ऐड कर सकते हैं और एक साथ live जा सकते हैं सारे प्लेटफॉर्म्स पे। तो फिलहाल मैं ऐड कर रहा हूँ मेरा youtube चैनल और यहाँ पे हमारे पास दो बटन्स हैं, एक है कनेक्ट टू youtube और दूसरा है सेटअप मैनुअली। मैं रेकमेंड करूंगा कि आप कनेक्ट youtube वाला बटन लीजिए, क्योंकि अगर आप सेटअप मैनुअली करेंगे तो आपके कमेंट शायद नज़र नहीं आएंगे आपको आपके live stream के दौरान। तो मैं चूज़ कर रहा हूं कनेक्ट youtube और उसके बाद चूज़ कर लूँगा मेरे अकाउंट को और उसके बाद सेलेक्ट कर लूँगा मेरा youtube चैनल। और मेरा youtube चैनल ऐड हो चुका है और यहाँ पे मैं क्रिएट कर सकता हूँ एक इवेंट, एक टाइटल दे सकता हूँ, उसके बाद यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन डाल सकता हूँ, कैटेगरी चूज़ कर सकता हूँ, मेरे live stream को मुझे पब्लिक रखना है, अनलिस्टेड रखना है या प्राइवेट रखना है, वो मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे सर्वर है, इसको हमेशा आप प्राइमरी youtube सर्वर पे रखिए। इसके बाद हम ऐड करेंगे एक और चैनल। तो यहाँ पे मैं प्रेस कर रहा हूँ ऐड चैनल पे और अब की बार मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ Facebook live.
प्रेस करेंगे कनेक्ट Facebook पे और मेरा Facebook भी अब कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन मुझे आता है stream टू का। मैं चाहूँ तो चूज़ कर सकता हूँ अपना पर्सनल प्रोफाइल या चूज़ कर सकता हूँ अपना पेज। मैं चूज़ कर रहा हूँ मेरा Facebook पेज जिसका नाम है I M D Y pro. ध्यान में रखना है कि जो Facebook पेज पे आपको live stream करना है वो एक फ्री फीचर नहीं है, उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। अगर आप stream करना चाहते हैं अपने पर्सनल प्रोफाइल पे तो आप फ्री प्लान में कर सकते हैं। प्रेस करेंगे सेव पे और अब मेरा youtube और Facebook दोनों कनेक्ट हो चुके हैं। यहाँ पे हर चैनल के साइड में आपको मिलता है एक सेटिंग्स का बटन, जहाँ से आप अपने सेटिंग्स को एडिट कर सकते हैं, अपने टाइटल्स को अपडेट कर सकते हैं या अपने चैनल को रिमूव कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे एक टॉगल बटन है जिसको आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। अगर आप किसी पर्टिकुलर चैनल पे live नहीं जाना चाहते हैं तो आप इसको स्विच ऑफ कर सकते हैं, या अगर आप सभी चैनल पे एक साथ live जाना चाहते हैं तो आप इसको ऑन रख सकते हैं। अब आ जाते हैं इस साइड पे। यहाँ पे हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं। सबसे पहला ऑप्शन है live स्टूडियो का, जिसका मैं आपको डेमो दूंगा अभी, और नीचे है streaming software R T M P. तो अगर आप जूम या O B S use कर रहे हैं तो यहाँ पे आप इस सेटिंग्स को पेस्ट कर सकते हैं अपने O B S में और वहां से multiple streaming कर सकते हैं। अब क्लिक करते हैं एंटर live स्टूडियो पे। जैसे ही आप आ जाते हैं live स्टूडियो में, यहाँ पे आपके पास कुछ ब्रांड सेटिंग्स हैं, जैसे कि डिफॉल्ट आप चुन सकते हैं, आप न्यूज़ चुन सकते हैं, राउंडेड चुन सकते हैं और काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। आप कलर्स को चेंज कर सकते हैं अपने ब्रांड कलर्स के हिसाब से। और यहाँ पे काफ़ी सारे टॉगल बटन्स हैं, जैसे कि सबसे पहला टॉगल बटन है डिफ़ॉल्ट ग्राफिक्स का, इसको मैं एनेबल कर देता हूँ। और जैसे ही आप एनेबल करते हैं यहाँ पे आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाते हैं, जैसे कि आप एनेबल कर सकते हैं restream का लोगो या उसको डिसेबल कर सकते हैं, या आप प्रेस कर सकते हैं प्लस बटन पे और अपलोड कर सकते हैं अपने लोगो को। इसके साथ नीचे कुछ ओवरलेज हैं, प्रेस करेंगे शो पे तो आपको ऐसा वाला ओवरले नजर आएगा, या तो आप अपलोड कर सकते हैं अपना खुद का ओवरले जो आप बनाएंगे कैनवा या फोटोशॉप में। नीचे यहाँ पे कुछ वीडियो क्लिप्स अवेलेबल हैं, जैसे कि ये टाइमर वाला वीडियो क्लिप है, तो आप देखेंगे टाइमर जो है वो एक्टिवेट हो गया है। यहाँ पे टाइमर का दूसरा ऑप्शन भी अवेलेबल है। इसके साथ साथ कुछ और वीडियो क्लिप्स अवेलेबल हैं ऐसे वाले। वीडियो क्लिप्स के साथ साथ आपको मिलते हैं ऐसे वाले बैकग्राउंड्स, तो आप अपने बैकग्राउंड को सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से, या आप यहाँ पे प्लस बटन पे आके अपलोड कर सकते हैं अपना खुद का बैकग्राउंड। ये तो हो गई ग्राफिक्स की बात। अब चलते हैं हम कैप्शंस पे। यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं आपके डिफॉल्ट कैप्शंस, जैसे कि follow on YouTube, follow on Instagram या फॉलो ऑन Facebook वगैरह वगैरह। और लेफ्ट में है चैट्स, जहाँ पे आप देख सकते हैं आपके live चैट्स को जब आपके सब्सक्राइबर्स या आपके फॉलोअर्स यहाँ पे कुछ टाइप करते हैं। अब आते हैं मेन चीज़ पे, यानी कि आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं अपने कैमरा को और अपने माइक्रोफोन को। तो यहाँ पे अगर आप नीचे देखेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं और यहाँ पे एक सेटिंग्स का बटन भी है, तो हम प्रेस करेंगे सेटिंग्स के बटन पे और इसके बाद हम चूज़ करेंगे हमारा वीडियो इनपुट। तो मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ मेरा एम सिक्स जिसका नाम है कैमलिंक फोर के, और उसके बाद मैं चूज़ करूँगा एक रेजोल्यूशन, तो यहाँ पे मैं चूज़ कर रहा हूँ ten eighty P at thirty frames per second और चूज़ करूँगा एक ऑडियो इनपुट। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ मेरा कैमलिंक फोर के। अब चलेंगे इन सारे ऑप्शंस पे। तो फिलहाल मेरा माइक्रोफोन जो है वो म्यूट पे है, हम इसको करेंगे अनम्यूट। तो हमारा अब माइक्रोफोन अनम्यूट हो चुका है और यहाँ पे कैमरा भी जो है वो एनेबल्ड नहीं है, तो मैं इसको एनेबल कर देता हूँ ताकि आप मुझे देख सकें यहाँ पे। तो अब आप मुझे देख पा रहे हैं और कुछ इस तरीके से लगेगा जब हम live जाएंगे restream पे। फिलहाल इसको मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ पे शेयर स्क्रीन का ऑप्शन है, इसको भी आप एनेबल कर सकते हैं और यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं अपने पूरे स्क्रीन को, आप शेयर कर सकते हैं कोई एक पर्टिकुलर विंडो, या अगर आप क्रोम में कोई टैब शेयर करना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ से कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे एक शेयर ऑडियो का बटन भी है, जहाँ पे आप क्लिक करके उस पर्टिकुलर विंडो या उस पर्टिकुलर टैब के ऑडियो को भी शेयर कर सकते हैं अपने live stream में। तो डेमो के लिए मैं यहाँ पे फ़िलहाल चूज़ कर रहा हूँ youtube और उसके बाद प्रेस करूँगा शेयर पे। तो यहाँ पे मेरा चैनल आ गया है और कुछ इस तरीके से आपको नज़र आएगा। मैं एक्टिवेट करता हूँ अपना कैमरा, फिर आपको समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। तो मैंने अपना कैमरा अब ऑन कर दिया है और उसके बाद जाएंगे शेयर स्क्रीन वाले ऑप्शन में और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे क्रोम और ये है मेरा youtube चैनल, इसको मैं कर रहा हूँ शेयर। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली मेरे youtube चैनल पे आ जाता है। जाएंगे वापस restream के वेबसाइट पे। तो यहाँ पे लेफ़्ट में आप देख सकते हैं कि मेरा वीडियो जो है वो ऑन है और नीचे है मेरा शेयर स्क्रीन और इसको मैं टॉगल करके ऑन कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं मिनिमाइज़ हो गया हूँ और अब सिर्फ शेयर स्क्रीन नज़र आ रहा है। इसको मैं अलग-अलग टेम्पलेट्स में चला सकता हूँ, जैसे कि ऐसे वाले टेम्पलेट में मैं चला सकता हूँ जहाँ पे मैं एक तरफ हूँ और मेरा जो शेयर स्क्रीन है वो एक तरफ है। ऐसे इसको चला सकता हूँ, ऐसे चला सकता हूँ। अगर दो लोग होते तो मैं ऐसे चलाता। इसका डेमो मैंने ऑलरेडी आपको दे दिया है। और ऐसे भी इसको चला सकता हूँ अगर पसंद हो तो। और काफ़ी अच्छा लगता है। पीछे आप देख सकते हैं एनिमेटेड बैकग्राउंड चल रहा है, बहुत अच्छा लगता है। और ऐसे भी चला सकता हूँ इसको, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो अब सारे सेटिंग्स हो चुके हैं कंप्लीट और अब हमें जाना है live. यहाँ पे राइट में एक ऑरेंज कलर का बटन है जिस पे लिखा है गो live, तो इस पे हम करेंगे प्रेस और जैसे ही हम प्रेस करेंगे हम live चले जाएंगे youtube और facebook पे। तो गाइज हम live हैं और हम live जा रहे हैं अब youtube और facebook पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो डेस्टिनेशंस जहाँ पे हम जा रहे हैं live और यहाँ पे हमें नज़र आएंगे हमारे कमेंट्स। तो फिलहाल तो ये डेमो वाला live stream है, तो मैं वेट कर रहा हूँ कि अगर कोई घर से मैसेज करे तो उसको मैं आपको डेमो करके दिखा दूंगा कि कैसे नज़र आता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक मैसेज आ गया है और इसको मैं ऐसे प्रेस करके स्क्रीन पे दिखा सकता हूँ और ये स्क्रीन पे कुछ ऐसे नज़र आएगा। तो इस तरीके से आप अपने व्यूअर्स के कमेंट्स को दिखा सकते हैं, रिक्वेस्ट को दिखा सकते हैं और एक्चुअली उनके साथ चैट भी कर सकते हैं चैट में। तो मैंने डाल दिया हेलो, तो इस तरीके से हम चैट कर सकते हैं और इस बटन पे आप प्रेस करके अपने कमेंट को हाइड भी कर सकते हैं। जब आपका stream ख़त्म हो जाएगा तब आप आएंगे यहाँ पे और प्रेस करेंगे एंड stream पे। तो मैं इसको प्रेस कर देता हूँ और यहाँ पे हमें एक ऑप्शन आ रहा है, हम प्रेस करेंगे ओके पे और हमारा stream जो है वो अब एंड हो चुका है। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको मिलता है रिकॉर्डिंग, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और बाद में उसको एडिट करके रीयूज़ कर सकते हैं अपने youtube या facebook पे। Restream में आप इवेंट्स को शेड्यूल भी कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप live जाने वाले हैं दो या तीन दिन के बाद, तो आप उसको ऑलरेडी शेड्यूल कर सकते हैं। यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में आएंगे तो यहाँ पे तीसरा बटन है जिसका नाम है इवेंट्स, इस पे आपको करना है प्रेस और यहाँ पे जाके आप क्रिएट कर सकते हैं एक इवेंट और शेड्यूल कर सकते हैं एक live stream किसी एक फ्यूचर डेट के लिए। तो यार अब बात करते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। जैसे कि मैंने आपसे पहले कहा था कि Restream एक फ्री प्लेटफॉर्म है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सबसे पहला प्लान है वो है एक फ्री फॉर एवर प्लान, जहाँ पे आपको कुछ भी पे नहीं करना है और आप stream कर सकते हैं थर्टी प्लेटफॉर्म्स पे साइमल्टेनियसली और आप यूज़ कर सकते हैं जूम, O B S और Restream का जो स्टूडियो मैंने आपको दिखाया वो सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको इसको थोड़ा और प्रोफेशनली करना है और आपको अलग-अलग Facebook पेजेस पे जाना है live या Facebook ग्रुप्स पे जाना है, तो आप ले सकते हैं इनका स्टैंडर्ड प्लान जो कि है सिक्सटीन डॉलर्स पर मंथ। और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे और ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि मैंने पहले कहा था Facebook पेजेस पे आप जा सकते हैं, ग्रुप्स पे जा सकते हैं और आपको आपकी रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी जो आप बाद में यूज़ कर सकते हैं। तो यार वीडियो कैसा लगा प्लीज़ बताना कमेंट्स में। अगर आपके पास कोई सुझाव हैं, सजेशंस हैं, कमेंट्स हैं तो उसको मेंशन करना कमेंट बॉक्स में। यहाँ तक आ गए हो तो यहाँ पे मेरे कुछ और वीडियोस हैं जिनको आप देख सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब, घंटी दबाना भूलना मत। आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। मैं आपसे मिलने आऊँगा बहुत जल्द ऐसे ही एक वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए।